करोणा से हुए गहरे घावों ने देश दुनिया की अर्थव्यवस्था पर बहुत बुरा प्रभाव जाला है भारत में भी हजारों लोगों की रोजगार शिन गए और रोज कमाने और रोज खाने वालों की तो परिशानी काफी बढ़ गई ऐसे में कुछ लोगों तथा संस्थानों ने दूसरों के बारे में और उनकी भूग के बारे में सोच कर कई कारिकी दौसा में भी एक ऐसी संस्थान है जो लोगों को भोजन उपलब्द करवा रही है दौसा की रसोई के नाम से ये संस्थान संशालित है जो से कोरुनावन और चूँ में अभुद पूर्वकार किया लोगों की दिनराज सेवा की आर्थिक तंगी से जूज रहे लोगों की घर भोजन के पाकेट्स वित्रत किये ऐसी संसान का जैजा लिया हमारे समौरता सुनील सत्यवादी में दोस्सा क्यरेसोई के वरक्शोप में जहां लोग बहुत टाइम से लंबे समय के पौरना कालखंड के समय से कि परेणा कि बात करें तो इंसान में यह इस पूरा श्रेह दुना मेरे मेरे स्कूल को आधर शुद्य अंदिर से निए वहीं हमें सिखाया जाता है कि इन्सान को अपना पूरा जीवन सबसे पहले मात्रुभूमी के लिए समर्फत करना चाहिए और परोना के से विसंपर इस् कर देख हो त्किन को जाड़ा असथा कर दोस्तान को लोग की रेखियां कि था नोग आप्सले स्परणाई में चुछ आप लूग जहां और खरू लुग में ञाट बॉज थांग ही हुएन resource पांच बज़े के आसपास ही हम दौसा रस्वई को चालू कर देते हैं और बारा से एक बज़े के बीच में पूरे पैकेटों का वितरण दौसा सहर में जरतमंदों को उनके घर बैठे अपलब्द करवा दिया जाता है यह प्रेणा कहां से मिली मैं यह विचार एक इस लायक आपको बनाया है तो फिजूल खर्ची के बज़या है आप अपने कमाईवे धन का सबसे अच्छा सदूकियों कर सकते हैं जरतमंदों की सेवा में इसलिए मैंने यह प्रयास कि जो कुछ इस्वर ने मुझे दिया उसको लोटाने का प्रयास करूं कैसे भी मैं इसके जन सेवा के सही सदूकियों कर सकूँ कि प्रयास रा इसके साथ ही हमने खुशिया बाटो अभियान भी चालू कर रखा है जिसके तायत किसी के जनम दिन या विवाव वर्सकान पर उनकी तरफ से दौसागी रसोई संस्तान में बोजन के लिए रासन उपलब्द करवाया जाता है नगत सयोग राजी दौसागी रसोई संस्तान कभी लेती नहीं तो रासन अगर वो लोग भिजवाते हैं तो उस दिन का भोजन हम उनकी तरफ से उपलब्द करवाते हैं और इस तरह के समात से भी और अच्छी सोच वाले अगर आपन कुछ कर सकते हैं इस लोग ने आए और अगर आपन कुछ कर सकते हैं इन लोगो के लिए तो आपन को करना चाहिए उसी कड़ी में हम मनोजी तागोजी के साथ में हम आए और उसके साथ हुआ हमारा कारवा ऐसा बढ़ता गया बढ़ता गया कि आज हमारे ग्रूप में सब्तर से असी लोग जुड़े हुए देखे बच्पन से एक बात पढ़ी ती और सुनी थी कि धर्म की जड़ सदाहरी लेकिन बहुत बड़े होने के बाद बुसकार समझ में नहीं है लेकिन जब दूसरे के रसमें आए इन लोगों से मिलें इनकी बातों को समझा तो लगा कि सच में धर्म की जड़ सदाहरी होत इनके यश्कों बड़ा है एवन टीवी सुनी सत्यवादी दो साथ